Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। एक जनवरी 2023 से सात नए नियम लागू होने जा रहे हैं, जिसमें मोबाइल फ़ोन को लेकर के नियम है, बैंक, क्रेडिट कार्ड और पेंशन को लेकर के सात बड़े नियम बदलने जा रहे हैं। और कौन कौन से सात बड़े नियम हैं जो एक जनवरी नए साल से बदलने जा रहे हैं, हम आपको इस वीडियो में बताएँगे। तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। एक जनवरी से mobile phone, bank, credit card, pension को लेकर नियमों में बड़ा बदलाव होने जा रहा है और इन बदले हुए नियमों का किन पर ज़्यादा असर पड़ेगा और इसका क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा, वह आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है। तो चलिए बताते हैं कि क्या नियम बदलने जा रहे हैं। पहला नियम है, अगर आप बैंक लॉकर का इस्तेमाल करते हैं तो एक जनवरी 2023 से इसके नियम बदलने जा रहे हैं। एक जनवरी 2023 से बैंक लॉकर ग्राहकों को यह सुनिश्चित करना होगा कि उन्होंने नए लॉकर समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। पंजाब नेशनल बैंक जैसे बैंक ग्राहकों को इसके बारे में सचेत करने के लिए एसएमएस भी भेज रहे हैं। देखिए, जो पहला नियम है बैंक लॉकर को लेकर है, जिसमें ग्राहकों को यह सुनिश्चित करना होगा कि उन्होंने नए लॉकर समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं या नहीं किए हैं। इसके लिए पंजाब नेशनल बैंक ग्राहकों को एसएमएस के जरिए सचेत कर रहा है। अगला नियम है, एक जनवरी 2023 से goods and services tax GST के नियमों में बड़ा बदलाव होने जा रहा है। जिन व्यापारियों का सालाना टर्नओवर पाँच करोड़ रुपए से ज़्यादा है, उनके लिए ई इनवॉइस बनाना जरूरी होगा। पहले इसकी सीमा 20 करोड़ रुपए थी। अगला नियम, मोबाइल फ़ोन के I M E I number से छेड़छाड़ करने वालों को लेकर सरकार सख्ती बढ़ा दी है। हर मोबाइल फ़ोन निर्माता इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करने वाले फर्म के लिए हर फ़ोन के I M E I number का रजिस्ट्रेशन जरूरी होगा। ये नियम 1 जनवरी 2023 से लागू होंगे। इसके साथ ही जो फ़ोन विदेशी यात्रियों के लिए आए हैं उनका भी रजिस्ट्रेशन अनिवार्य होगा और उन्हें सेल्फ सर्टिफिकेशन भी अनिवार्य होगा। इससे फ़ोन चोरी होने की दशा में उसकी ट्रैकिंग आसान होगी और इसके स्मगलिंग पर भी रोक में मदद मिलेगी। अगला नियम है, नए साल से पहले पहले दिन से क्रेडिट कार्ड के नियमों में बड़ा बदलाव होगा। एचडीएफसी बैंक के क्रेडिट कार्ड के रिवॉर्ड पॉइंट्स और फीस स्ट्रक्चर में बदलाव होगा। बैंक थर्ड पार्टी मर्चेंट के जरिए लगने वाले रेट के भुगतान पर लगने वाली फीस में बदलाव। बैंक ने नए साल से इस तरह से पेमेंट के लिए ट्रांजैक्शन के कुल अमाउंट पर एक फीसदी चार्ज लगेगा। अलग अलग कार्ड के लिए रिवार्ड सिस्टम अलग अलग होंगे। वहीं एसबीआई के कार्ड होल्डरों के लिए क्रेडिट कार्ड नियम में बदलाव किए हैं। एक जनवरी 2023 से एसबीआई कार्ड्स और एसबीआई कार्ड अपने सिंपली क्लिक कार्ड होल्डरों के लिए कुछ खास नियम बदले हैं। दोस्तों, एक जनवरी 2023 से क्रेडिट कार्ड के नियमों में भी बदलाव होने जा रहा है। अगला नियम है, नए साल में टीवी देखना सस्ता होगा। ट्राई ने टेलीकॉम सर्विसेज टैरिफ आदेश 2022 और दूरसंचार प्रसारण व केबल सर्विसेज इंटरकनेक्शन चौथा संशोधन विनियम 2022 जारी किया है। नए नियम के तहत उन्नीस रुपये से कम कीमत वाले चैनल बुके में शामिल होंगे। इससे केबल और डीटीएच ग्राहकों को राहत मिलेगी। नए नियम एक फरवरी 2023 से लागू होंगे। एक ब्रॉडकास्टर अपने पे चैनल के बुके की कीमत निर्धारित करते समय उस बुके सभी पे चैनलों के कुल एमआरपी पर अधिकतम 45 प्रतिशत की छूट पेश कर सकता है। किसी ब्रॉडकास्टर के द्वारा किसी पे चैनल के अधिकतम रिटेल प्राइस पर इंसेंटिव रूप से दी जाने वाली छूट एला कार्टे और बुके दोनों में उसे चैनल की सदस्यता पर आधारित होंगे। अगला नियम है, नए साल में गाड़ी खरीदने वालों को बड़ा झटका लगेगा। Maruti Suzuki, Hyundai Motors, Tata Motors, Mercedes Benz, Audi, Renault, Kia India और एमजी मोटर्स ने 1 जनवरी 2023 से कीमतें बढ़ाने की घोषणा कर दी है। होंडा कार्स ने कार के दाम में तीस हज़ार रुपये का इजाफा करेगा। वहीं टाटा मोटर्स अपनी कमर्शियल गाड़ियों की कीमत 2 जनवरी 2023 से बढ़ाने की घोषणा की है। आप कार खरीदने का सपना देख रहे हैं तो अब आपको ज़्यादा पैसा देना होगा। अगर आप पेंशन लेते हैं और आप एक पेंशन धारक हैं, जो इसमें सातवां नियम है, तो नए साल में कुछ राज्यों में आपको पेंशन बढ़ाकर मिलने वाला है, जबकि कुछ राज्यों में पेंशन धारकों की पेंशन बंद होने जा रही है। तो दोस्तों, यह सात नियम थे जो एक जनवरी 2023 से नए साल पर लागू होने जा रहे हैं और इससे आपकी जेब पर काफ़ी फ़र्क पड़ेगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा।